तो जैसे राम भाई कैसे हो सारे लोग मेरे ख्यार से अच्छे होगे आज 22 जनवरी है और आज 500 बर्सों के बाद गाईज मुझा समयलो यार तो आज दिवाली काफी धाकड़ वाला है आज अपन लोग दिवाली सेलिबरेट कर रहा है आज कि अपन लोग भी काफी सा रात दिया चुके और पड़ा वी फोड चुके तो अभी अपन लोग घर के उपर जाते और फिर आपको सारा भी हो दिखाते बट अभी मैं बहार से पुजा करके आया हूं भगवान जी का बजरंग वली का तीन मंद्री के पास गया तीनों जगा अपने लोग दीपक जलाएं हनुआ चली सा पढ़ें तो घर आएं और अभी घर का नजारा दिखातेगा जूपर छट पर जाने की बाद तो चलो भी दिखाते आपको नजारा भाई ये दिखो यार क्य लाइट खत्म हो चुकी है यार बट मंजर बहुत अच्छा था और अभी अपन लोग कुछ टाइम बाद पठाका भी फोड़ने वाले हैं अलागी फोड़ जोगे काफी सार हैं बट फिर से भी फोड़ने वाले हैं सो भाई आज अपन लोग इतना बीजी थे ना इतना पूजा पाथा बीजी थे ना कि अपन लोग यार वीडियो नहीं बना पाएं बट फाइनली अपन लोग आगे और फिर ये देखो अपना बेड गाईज महलों यह रूम में अपन लोग सोते थे पहले बट अब अबट बहुत ही खराब हो चुका पीछे के साट देगो कुछ ऐसा रखा हुआ है जैसे तैसे करके रखा हुए क्योंकि यह रूम में काफी दिन से लाइक है जब से मेरे वीडियो आना कुछ बंद हुआ है तकरीबन चार-पांच महिने से तब सही रूम ऐसे बिरान पड़ा हुआ देख लो यह चौकी है तो आज के दिन भाई जितना हो सकते उतना सेलेबरेट करोगा है जितना हो सकते न उतना पटाका फोड़ो सायद आप लोग यह वीडियो ना पटाका यह सब फोड़ने के बाद देख पाओगे तो चलो कोई ना हम तो भी छोड़ने जा रहे और अभ लाएंगे काफी इंट्रेस्टिंग इंट्रेस्टिंग सा और फिर अपन लोग सोच रहे ना लॉंग टूर का वी वीडियो लाएं लैक बिहार से कोई दूसरा स्टेट उससे कोई दूसरा ऐसा टूर बला टाइप का ब्लॉग वीडियो लाएंगे तो उससे पहले अपने को लेना पड़ेगा तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊँगा कौन सा कैमरा लो और आप लोग को सजेस्ट करके बताना मेरे को कौन सा कैमरा लेना चाहिए सो अब मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए बाइ-बाइ गाइस जैसे रिराम